कि लोगों ने उसकी आग्या उलंग ना की इसलिए उसने उनके दुश्मनों को उन्हें घुलामी में ले जाने गया उन्होंने यरुशलेम का नाश किया और बहुत से यहुदियों को उनके अपने देश बाबुल में ले गए दानियल बाबुल में गए यहुदियों में से एक था उसने परमेश्वर पर भरोसा किया और दिम में तीन बार उसे प्रातना की परमेश्वर ने दानियल को आशिश दी और वो उस देश में एक शक्तिशाली अगुआ बन गया कुछ अगवे दानियल से एरिशा करते थे इसलिए उन्होंने एक नया कानून बनाया लोग केवल राजा दारा से प्रातना कर सकते थे जो कोई भी उलंगना करता है वो एक शेरों की मांद में डाला जाएगा दारा सहमत हो गया दानियल ने अभी भी पर्वेश्वर से प्रातना की और प्हटर लिया गया दारा उधास था वो दानियल को पसंद करता था उसने जाना की उससे चालाकी की गई थी पर वो कानून को नहीं बदल सकता था दानियेल को शेरों की मांद में फेग दिया गया शेर तहाडे और दानियेल की तरफ आए तब एक स्वर्गदूत पहुचा और मेश्वर ने उसे भेजा था स्वर्गदूत ने शेरों का मुह बंद कर दिया दानियेल ने बिना किसी नुकसान के वहाँ पर रात बिदाए दिन निकलने पर राजा दारा ये देखने के लिए गए कि क्या दानियेल जीवित था पर मेश्वर ने मुझे बचाने के लिए स्वर्गदूत को भेजा दानियेल ने का राजा रोमान चित हुआ दानियेल को शेरों की मांद से बाहर निकाला गया तब राजा दारा ने दानियेल के दुश्मनों को मांदू है डाल दिया शेर उन्हें हड़क कर गए राजा दारा ने उसके राज में दानियेल के शक्त